गुरुवार है और गुरुवार को पिंक पहनते तो फुल पिंक ना मेरे पास है, उसका ब्लाउज ही मुझे नहीं मिल रहा था जल्दबाजी में। और अभी सभ्या के स्कूल में है पीटीएम उनकी जो अभी एग्ज़ाम हुई थी टर्म वन की सो उसका रिज़ल्ट है आज तो वो लेने जा रहे हैं हम लोग। तो फ़र्स्ट मैं रेडी हो गई, सभ्या को भी रेडी करके भेज दिया, नीचे काना को भी रेडी करके भेज दिया। और ना लेट हो गए हम ऑलरेडी ग्यारह पाँच हो गई है, बारह बजे तक का टाइम रहता है। तो बस फटाफट से निकल जाते हैं पहले स्कूल, फिर आके देखेंगे। क्योंकि मैंने खाना बनाया पहले जल्दी जल्दी, रात को हम बहुत लेट हो गए थे सोने में तो सुबह थोड़ा लेट से उठे इस वजह से लेट हो गए। तो चलिए चलते फटाफट स्कूल और देखते हैं इस बार का रिज़ल्ट कैसा रहता है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope so आप सब ठीक होंगे। और ना दस तारीख के दिन सभ्या का रिज़ल्ट आने वाला था तो हम लोग पहुँच गए थे स्कूल। और पता नहीं क्यों मुझे स्कूल जाकर ना एक अलग ही वाइब्स आती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है स्कूल जाना, चाहे वो बच्चों के स्कूल ही ना जाना हो। टेंथ तक की जो लाइफ होती है ना स्कूल की, वो मुझे बहुत, मैं अपनी बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। बहुत अच्छी लाइफ थी वो, इससे बेटर कोई लाइफ ही नहीं थी। फिर हम लोग गए, हम लोगों ने रिज़ल्ट देखा तो इस बार इसकी सेकेंड रैंक थी ninety nine point two percent बने थे। सो भी ठीक था क्योंकि कुछ मिस्टेक्स वो खुद करती है, उसकी मैम वगैरह से भी बात की थी तो वो यही बता रही थी कि अपनी बेसिक मिस्टेक्स के कारण ना इसके जो भी नंबर्स वगैरह कट होते हैं। सो उसके बाद फिर हम लोगों ने नोटिस बोर्ड वगैरह देखा क्योंकि अभी बीच में राखी कंपटीशन वगैरह और हेड राइटिंग कंपटीशन था तो बस उसका रिज़ल्ट वगैरह देखा हमने बच्चों का और फिर थोड़ा सा बाहर का गार्डन एरिया देखकर हम लोग आ गए थे घर। घर आए, घर आकर थोड़ी सी देर रेस्ट किया और एकदम आ गए थे पापा, मेरे पापा मतलब एकदम आ गए। उनको देखकर ना मैं शॉक्ड हो गई और पता ही नहीं था कि वो आने वाले हैं। सरप्राइज़ दिया उन्होंने। बच्चों की तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। सभ्या तो सबसे पहले बैग खोल कर देखती कि पापा नानू क्या लेकर आए मतलब बस उसने पापा सब लोगों के लिए टी शर्ट्स लेके आए थे, हम चारों के लिए, सभ्या के लिए लहंगा लेकर आए थे। तो वो सब देख देख कर ना खुश हो रही थी। बहुत कुछ खाने का सामान भी लेकर आए थे बट वो ना उस टाइम पे हमने निकाला नहीं क्योंकि ये ना कानू फिर ज़िद करता है। बस इसके बाद फिर हम लोगों ने खाया साथ में खाना और बाकी सब लोग खा चुके थे, बस ये और मैं ही बचे थे और इतने में आ गए थे पापा। सभ्या को तो एक जगह जाना था कन्या भोज में, तो सभ्या वहाँ चली गई थी। तो हम लोगों ने सब लोगों ने खाना वाना खाया, साथ में मम्मी ने फटाफट से गरम गरम पराठे बनाए, राइस वगैरह बनाए क्योंकि ऑलमोस्ट सबका खाना डन हो गया था। बस हम लोगों ने फिर सब लोगों ने साथ में खाना खाया।
ये सब है। पीछे सर को थोड़ा सा।
ना पापा शाम को पाँच बजे के लगभग चले गए थे, उनकी ट्रेन थी, वो तो बस जस्ट मिलने आए थे काना से और मुझसे। फिर उसके वो गए, इसके बाद हम लोगों ने फटाफट रेडी वेडी होना स्टार्ट किया। हम लोग रेडी वेडी होकर आ गए थे गरबे में, क्योंकि आज सेकेंड डे था हमारा, वैसे तो फोर्थ डे था। तो हम लोग आ गए थे। आज की जो थीम थी ना वो गुजराती ड्रे सॉरी गुजराती ड्रेप नहीं, गुजर ड्रेसअप था तो वो था नहीं तो जो हमारे पास लहंगा था हम लोगों ने वही पहन लिया। आकर हम लोगों ने बस सभ्या थोड़ा सा मैंने डांस वांस किया, रील बनाई, फिर गरबा करना स्टार्ट किया। तो आज ऑर्केस्ट्रा था, सो इतना मज़ा नहीं आया जो एक सॉन्ग्स बजते रहते उसकी बात होती है। बस सब लोग आए, सबका वेट कर रहे थे कि आ जाए सब लोग, तो फिर हम लोग गरबा स्टार्ट करेंगे। और थोड़ी मोड़ी बारिश हो गई थी ना आज हमारे यहाँ पर, तो इतना गीला गीला सा लग रहा था, मतलब थोड़ा सा होता है ना ये जो मैटिंग वगैरह थी वो गीली हो गई थी। फिर आखिरी में लास्ट में इस तरह से जो भजन वगैरह होते हैं, लास्ट में आरती होती है, मतलब स्तुति वगैरह होती है, वो सब हुआ। और फिर वहाँ से मैं चली गई थी मंदिर, मम्मी के पास में, कामाख्या माता के मंदिर मैंने इनको बुलाया तो ये आ गए थे लेने, तो हम लोग आ गए थे मंदिर, क्योंकि अभी नवरात्रि के दिन चल रहे और एक आधी दिन ही मैं बस बीच में गई थी, फर्स्ट डे गई थी और उसके बाद फिर मैं गई नहीं। और फिर अब मैं आपसे मिल रही हूँ नेक्स्ट डे मॉर्निंग को, मतलब नौवीं वाले दिन। तो आज हम लोगों की आज हमारी कुल देवी होती है ना, उनकी हम लोग आरती वारती करते हैं, प्रसाद वगैरह लगाते हैं उन्हें, और मतलब आखिरी दिन रहता है तो उनको धूप वगैरह देते हैं, जो भी करते हैं उनकी पूजा पाठ, तो वो सब किया हम लोगों ने जल्दी जल्दी से, क्योंकि आज के दिन ना सभ्य को इतनी सारी जगह खाना खाने जाना था। और हमारे मोहल्ले में जो माता जी बैठी हुई थी ना, उनके वहाँ पर भी भंडारा था, तो घर पर सिर्फ खाने वाले मैं, दादी और यही थे। बट फिर लास्ट में ऐसा हुआ कि ये भी चले गए थे, तो दादी और मैं ही थे बस। फटाफट हम लोगों ने खाना आ, मतलब आरती वगैरह की, मैंने खाना बनाया जल्दी से। और फिर ना शाम के समय से इतनी तेज़ बारिश स्टार्ट हो गई थी ना, इतनी तेज़ वाली कि आज का जो इवेंट था वो कैंसिल ही हो गया। और हम लोग सो रहे थे अच्छे से खाना और में, बट इतनी तेज़ तेज़ बादलों की और बिजली की आवाज़ आने लगी ना कि कान्हा तो डर के मारे उठ गया था। और ऐसा लग रहा था जैसे बारिश का मौसम स्टार्ट हो गया कंटिन्यू, और इतनी तेज़ हवा के साथ में बारिश आ रही थी ना कि हमारे अंदर तक तक पानी आने लगा था। और करीब चार घंटे के लिए लाइट चली गई थी।
आज है नौमी, तो आज ना हमारे यहाँ पर इतनी तेज़ वाली बारिश हो गई ना, तो आज का जो इवेंट था मतलब गरबे का, आज लास्ट डे डे था, तो वो कैंसिल हो गया क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी और करीब आठ बजे तक और लाइट भी नहीं थी, पूरे शहर में लाइट नहीं थी। सो वो पोस्टपोन होके वो कल हो गया है। तो बस अभी हम घर पर थे, खाना वाना खाकर फ्री हुए, तब हम जा रहे हैं थोड़ा सा मंदिर। और जो थोड़ा दूर की माता जी हम लोगों ने नहीं देखी है वो देखाएँगे, अगर वो विसर्जन के लिए नहीं गई होगी तो वो देखाएँगे। वैसे तो नहीं गई है हमारे इधर की बहुत सारी जगह की माता जी, क्योंकि आज ना बहुत तेज़ वाली बारिश होने लगी थी हमारे यहाँ पर। सो बस मैंने सिंपल सा ही सूट वेयर किया, ऐसे थकान सी लगने लगती, जब तक कुछ होता है तब तक एनर्जी रहती है, उसके बाद फिर थकान हो जाती है। तो बस सभ्या तो पहले ही चली गई थी मम्मी के साथ, अब मैं जा रही हूँ, कान्हा और लोग ऑलरेडी नीचे पहुँच चुके हैं, तो बस चलते हैं मंदिर।
बस मंदिर पहुँचे तो वहाँ पर ना ऑलमोस्ट कन्या पूजन ख़त्म ही होने वाला था। तो बस सब जल्दी जल्दी से सारी देवियों के जितनी सारी सब कन्या थी सबका आशीर्वाद लिया। और कान्हा का मूड नहीं था आज बिल्कुल भी अंदर आने के लिए। इतना ज़्यादा उसको फोर्स कर रहे थे कि अंदर चल। और कभी कभी तो वो इतनी ज़िद करता है कि उसको दादी के साथ ही मंदिर जाना होता है। फिर मैं ना उसे जाकर ज़बरदस्ती उठाकर गोदी में लेकर आई तो वो थोड़ी देर गोदी में ही था, घूम फिर रहा था और वो उससे ना कुछ खिलाना भी नहीं था। तो आज किसी ने शायद फ्रूटी दिया था तो उसके फ्रूटी के लालच में वो आया था, बट हमने उसे नहीं दिया क्योंकि उसे बिल्कुल भी बाहर की चीज़ें और ये पैकेज वाली चीज़ें नहीं देना थी। बस वहाँ पर इस तरह से जो छोटी छोटी कन्या होती है उनको देवी के स्वरूप में तैयार करते हैं, मंदिर वालों की तरफ़ से ही कपड़े, चुन्नी और मुकुट वगैरह कर कर सजाते हैं और फिर देवी स्वरूप उनके पूजन अर्चन किया जाता है, आशीर्वाद वगैरह सब लोग लेते हैं वहाँ पर। फिर वहाँ से हम लोगों ने आखिरी में माता जी के अच्छे से पैर वगैरह छुए, कान्हा को बहुत बोला कि पैर पड़ लो, बट उसका बिल्कुल भी मूड नहीं था। फिर वहाँ से ना हम लोग निकल गए थे और जगह की माता जी दर्शन करने। तो यहाँ पर ना अधिकतर काली माता ही बैठती है इसी स्वरूप में। फिर आगे की तरफ़ गए तो यहाँ पर भी एक ही मूर्ति में नौ देवियाँ का मतलब नौ फेस थे अलग अलग उनके। और फिर आगे गए ना तो यहाँ पर जो साउथ में मंदिर होते हैं ना देवियों के, उस स्टाइल में मतलब वहाँ का डेकोरेशन था और वैसी माता बैठी हुई थी। और ये तो काफ़ी दूर थी जाकर हम लोगों ने यहाँ पर दर्शन किए। और यहाँ पर बद्री विशाल का जो सेटअप होता है ना वैसा लगाया हुआ था। इस बार ना हम लोगों ने दूर दूर की माता जी देखी ही नहीं थी और यहाँ पर तो हवन वगैरह स्टार्ट हो गया था। और फिर हम गए थे सिंधी कॉलोनी में। सबसे अच्छी माता सिंधी कॉलोनी में बैठती है। बट आज इतनी बारिश हो गई थी ना कि यहाँ पर पूरे में कीचड़ ही कीचड़ हो गया था। इतना अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ था ना, फिर भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा मैस क्रिएट हो गया था। बहुत गंदा गंदा सा हो रहा था यार, बेचारे इतनी मेहनत करते हैं सब लोग उसके बाद। फिर यहाँ पे प्रसाद भी बहुत अच्छा था, वड़े मिल रहे थे गरम गरम। फिर यहाँ पर हम लोगों ने और चलते चलते और जो रास्ते में देवी जी थी वो देख देखते हुए हम लोग घर पहुँच गए थे। क्योंकि इसके बाद ना आसपास ऐसा कुछ था नहीं कि हम लोग जाएँ और तेज़ सी बारिश आने लगी थी फिर से। तो चलिए व्लॉग को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।